हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि एक अंडर कंस्ट्रक्शन हाउस प्रॉपर्टी या अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी के लिए अगर आपने बैंक से लोन ले रखा है, बैंक को आप बाकायदा इंटरेस्ट भी पे कर रहे हैं, लेकिन आपका जो घर का कंस्ट्रक्शन है वो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट नहीं हुआ, तो क्या इस बार जब अपनी आईटीआर फाइल कर रहे होंगे तो उस इंटरेस्ट का कंपोनेंट जो कि आपने अभी तक पे किया है उसका डिडक्शन आपको मिलेगा या नहीं? मिलेगा तो कैसे और नहीं मिलेगा तो क्यों नहीं मिलेगा? मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं the wealth mantra. Video छोटी सी है, सो इसलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को लास्ट तक देखें, सो that properly आपको एग्जाम्पल के साथ में समझ में आ जाए कि किस तरीके से डिडक्शन क्लेम करना है और क्या-क्या चीज़ों को ध्यान में रखना है। और लास्ट में अगर आपको लगता है कि हाँ कुछ वैल्यू एडिशन हुई है तो डेफिनेटली आप लाइक कर सकते हैं एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। income tax में जो अंडर कंस्ट्रक्शन हाउस प्रॉपर्टी के रेफरेंस में जो डिडक्शन है उसमें एक कंडीशन, वो कंडीशन ये है कि जब तक आपका हाउस का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट नहीं हो जाता है, आप इस अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी पे जो भी इंटरेस्ट पे किया है उसका डिडक्शन क्लेम नहीं करेंगे। डिडक्शन क्लेम करने के लिए हाउस का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होना जरूरी है, मस्ट है। तो चलिए एक एग्जांपल से समझते हैं कि कितना इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलेगा और कैसे मिलेगा। तो चलिए मान लेते हैं कि ईयर 2020 में बैंक से लोन लिया गया एक अंडर कंस्ट्रक्शन हाउस प्रॉपर्टी के लिए और जनवरी 22 में इसका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो गया, यानी दो सालों में कंप्लीट हो गया कंस्ट्रक्शन। इस दो साल के पीरियड में जो लोन लेने वाला पर्सन उसने एक लाख रुपए का इंटरेस्ट पे किया। सो income tax प्रोविजंस के अकॉर्डिंग जिस साल कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होता है उस साल और उसके अगले चार साल यानी टोटल पांच सालों में आप इस इंटरेस्ट कंपोनेंट का डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में। So one lakh divided by five is twenty thousand, यानी हर साल बीस हजार के डिडक्शन आप pre-construction इंटरेस्ट के नाम पे अपने आईटीआर में क्लेम कर सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट चीज गवर्नमेंट ने यह भी मेंशन किया हुआ है कि अगर आपका ये कंस्ट्रक्शन अगले पांच सालों में कंप्लीट नहीं होता है तो ऐसे सिचुएशन में maximum deduction in a year
Can not be more than thirty thousand.
एक और इंपॉर्टेंट चीज जो आप सोच रहे होंगे कि जरूरी नहीं है कि दो सालों में पूरा का पूरा लोन पे ऑफ हो जाए। बहुत संभव है कि दो सालों के बाद भी अगले कई सालों तक उस लोन का रीपेमेंट किया जा रहा हो। तो ऐसे सिचुएशन में इंटरेस्ट की कैलकुलेशन कैसे होगी ये भी समझ लेते हैं। सो, जिस साल कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाता है उसके अगले उतने सालों तक जब तक इंटरेस्ट की पेमेंट कंप्लीटली नहीं हो जाती है, जब तक लोन प्रॉपरली पे ऑफ नहीं हो जाता है, तब तक आप इंटरेस्ट कंपोनेंट का अप टू टू लैक्स रुपीस का इंटरेस्ट का डिडक्शन आप अपने आईटीआर में क्लेम कर सकते हैं, अपनी टैक्स लायबिलिटी को कम कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा और अगर कुछ क्वेश्चन क्वेरी कंसर्न रह जाते हैं, आप पूछना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। We will try to answer that at the earliest, जितनी जल्दी हो सकता है उतनी जल्दी इसका आंसर करेंगे। तो जब तक हम कोई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आते हैं तब तक आप यूं कमाते रहें, बचाते रहें और हमेशा की तरह मुस्कुराते रहें। Bye bye and take care.